भारत एक ऐसा देश है जहां के हर हिस्से में कुछ न कुछ उगाया ही जाता है यहां की तकरिबन 50% से जादा जनसंखिया अब भी अपने जीवन यापन के लिए खेती किसानी पर निर्भर करती है हाला की बदलते जमाने के साथ खेती में चुनौतियां भी बड़ी है मिट्टी की लगतार कम होती गुडवत्ता इसमें सबसे बड़ी दिक्कत के तौर पर उभर कर सामने आई है मिट्टी की गुडवत्ता पता करने के लिए स्वाइल टेस्टिंग जरूरी होती है इससे ये पता चल जाता है कि जिस खेत में हम फसल लगा रही है वे खेती लायक है या नहीं इसी को लेकर IIT बॉम्बी ने मिट्टी स्वास्ते परिक्षन उपकरन बनाया है इसका नाम उन्होंने नियोट्रेंसेंस दिया है ये मशीन छे मापदंडों पर मिट्टी का परिक्षन करता है साथ ही कुछ मिन्टों में ही मिट्टी की हेल्थ को लेकर रिजल्ट देता है खेत की मिट्टी को किस उर्वरक की आवशक्ता है इसके लिए किसान मिट्टी का परिक्षन करते हैं हाला कि इसका परिणाम आने में तक्रीबन 15 दिन लग जाते हैं वही इस उपकरन को बनाने वाले डॉक्टर राजूल पाटकर द्वारा बनाया गया नूट्रिसेंस महस कुछ मिनट में ही परिणाम दे देता है इससे किसानों को काफी मदद मिलती है इस डिवाइस के जरिये मिट्टी को टेस्ट करने के लिए सबसे पहले एक ग्राम मिट्टी का उप्योग करके एक नमूना तयार किया जाता है फिर एक छोटी शीशी में 3 मिलिमिटर का एक एजन घोल डाला जाता है इसे मिट्टी के साथ मिलाया जाता है फिर मिट्टी को सक्त होने के लिए लगबग आदे घंटे के लिए छोड़ दिया जाता है इसके बार डिवाइस के सेंसर पर घोल की एक बून डाली जाती है इस डिवाइस पे सभी छे मापदंडों के लिए मिट्टी का परिक्षन करने में सक्षम है इस डिवाइस की मदद से लगभग पांच मिनट में ही मिट्टी की परिनाम सामने आ जाएगा और मिट्टी स्वास्ते काट तैयार हो जाएगा इसे तुरंत मुबाइल फोन में डाउनलोड भी किया जा सकता है ब्योरो रिपोर्ट फसल करांती नियूज